हम बात कर रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र से। बनारस का ये गेस्ट हाउस आज बिहार सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर श्रवण कुमार दिखाई दे रहे हैं। इस गेस्ट हाउस में जनता दल यू से जुड़े पूर्वांचल ही नहीं, उत्तर प्रदेश से जुड़े कई बड़े नेता यहाँ मौजूद हैं और गेस्ट हाउस में एक चर्चा हो रही है। वो चर्चा क्या है मैं बताता हूँ। चर्चा ये है कि बहुत जल्द, यानी जो सूचनाएं जदयू के बड़े नेताओं की तरफ से आ रही है, देश में जो पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं वो चुनाव परिणाम तीन दिसंबर को आएगा। उसके बाद जदयू एक नई रणनीति बनाएगी, यानी कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र में एक विशाल कार्यक्रम करने का इरादा है। आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए जदयू ने जो निर्णय लिया है, बात कर रहे हैं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की, <clears throat> उनके खास उनके कैबिनेट में मिनिस्टर श्रवण कुमार इस समय बनारस में है। गेस्ट हाउस में मीटिंग चल रही है, बैठक चल रही है, जिसमें उत्तर प्रदेश सर उत्तर प्रदेश के प्रदेश उपाध्यक्ष अवलेश कुमार सिंह भी मौजूद हैं और पूर्वांचल के कई जनपदों से जदयू के नेता भी हैं। कार्यक्रम को कैसे सफल बनाया जाए उसको लेकर तैयारी बैठक चल रही है। एक बैठक इनकी अंधरा पुल के पास होगी, जहां एक गेस्ट हाउस है, कोई सभागार है, उस सभागार में वो बैठक करेंगे। लेकिन जो चर्चा हो रही है कि एक रैली होगी, चुनावी रैली होगी, लोकसभा चुनाव के पहले जो रैली उनकी होने जा रही है उस रैली में देश के बड़े नेता शामिल होंगे। यानी विपक्ष की भूमिका में बात करें, इंडिया महागठबंधन की बात करें तो उस गठबंधन से जुड़े जो, जो राजनीतिक दल हैं उन दलों के नेता प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में एक चुनावी रैली करने की योजना बना रहे हैं, जिसको लेकर यहाँ बैठक चल रही है। और उस बैठक के बाद एक महाबैठक होगी, एक बड़ी बैठक होगी, जिस बैठक में जदयू से जुड़े उत्तर प्रदेश के बड़े बड़े नेता शामिल होंगे। आगे की क्या रणनीति बनेगी वक्त की बात होगी। लेकिन जो गेस्ट हाउस में जो जदयू के उत्तर प्रदेश प्रभारी श्रवण कुमार और बिहार सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर जो यहाँ बैठे हुए हैं, उनके साथ जो जदयू के नेताओं के साथ बैठक हो रही है, अभी उस बैठक में क्या निर्णय हो रहे हो बाहर आएगी तब पता चलेगा। बात अभी बाहर नहीं आई है, क्योंकि बात अभी भी उस सभागार में तैर रही है। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक लेते हैं जुड़े रहें Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।